हेलो दोस्तों, मेरे चैनल FILMI STORIES में आपका स्वागत है। पुराने बॉलीवुड के 5 मशहूर स्टार्स जो एक दौर में आपके पसंदीदा रहे होंगे, उनके साथ क्या हुआ था शायद आप लोगों को पता न होगा। कैसे इन पांचों की मौत की वजह कहीं ना कहीं इनका ही परिवार बन बैठा। किसी की बेटी, किसी की मां, किसी का पति तो किसी की बीवी के चक्कर में ही इनके जीवन का दर्दनाक अंत हो गया। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले कलाकार की क्या तारीफ की जाए, बस पुराने हिंदी सिनेमा के पुलिस ऑफिसर का नाम लीजिए तो 10 में से 9 दर्शकों के दिमाग में अभिनेता इफ्तिखार की छवि बन जाएगी। जी हां, फिल्मों में 50 के दशक से शुरू हुआ इनका जादू 30 साल तक चलता ही रहा। वैसे पूरा नाम था सैयदाना इफ्तिखार अहमद शरीफ, जो पैदा तो हुए जालंधर में 1920 को, मगर बचपन और पढ़ाई लिखाई मुकम्मल हुई कानपुर में। गाने का शौक था तो 20 साल की उम्र में ही सब छोड़ छाड़ कर पहुंच गए कलकत्ता और वहां नामचीन HMV संगीत कंपनी में जा बैठे इंटरव्यू देने। नसीब देखिए, वहां उस दौर के बड़े गायक कमल दास ने देखा तो बोल पड़े, गायक क्या, तुम तो एक्टर बनो। बस दिलवा दी फिल्म तकरार, मगर किस्मत में तो फिल्मी पुलिस वाला बनना लिखा था। 1969 में नसीब से एक रोल कई एक्टरों से होते हुए इनके पास आ गया। पहली बार पुलिस अफसर क्या बने, फिर तो फिल्म मेकरों की ऐसी लाइन लग गई कि इनको वर्दी ही सिलवानी पड़ गई। जंजीर के पुलिस कमिश्नर का किरदार या डॉन के डिप्टी एसपी का रोल, इफ्तिखार जैसा दूसरा पुलिस अधिकारी फिल्मी पर्दे पर फिर कभी नजर नहीं आया। मगर दोस्तों, इस महान अभिनेता की दर्दनाक मौत की वजह ना चाहते हुए भी इनकी बेटी बन गई। यहूदी लड़की हना जोसेफ से निकाह किया तो 2 बेटियां हो गईं, सलमा और सईदा। वर्ष 1990 में अचानक बेटी सईदा बीमार पड़ गई। जांच हुई तो पता लगा उसको कैंसर हो गया था। बंबई में ऐसा कोई डॉक्टर नहीं जिसके चक्कर इस अभिनेता ने नहीं लगाए, मगर बेटी की हालत बिगड़ते ही गई। अभिनेता इफ्तिखार रोज बेटी को मौत के मुंह में जाता देखकर तकिए में मुंह छिपाकर रोते रहते। बेटी की हालत ने उनको भी बहुत बीमार कर दिया। साल 1995 में बेटी की मौत हो गई तो इफ्तिखार को ऐसा सदमा लगा कि 6 दिन बाद ही वो भी हॉस्पिटलाइज हो गए। उनके पूरे शरीर को लकवा मार गया और बेटी के शोक में डूबे इफ्तिखार एक महीने बाद ही मर गए।
दोस्तों, इफ्तिखार की एक फिल्म आई थी दीवार, उसमें बूट पॉलिश वाला सीन याद है? इफ्तिखार के साथ जो उनका साथी खड़ा था वो एक्टर सुधीर थे, हमारे दूसरे कलाकार। 60 से लेकर 80 के सिनेमाई दौर में हर दूसरी तीसरी फिल्म में नजर आने वाला अभिनेता अक्सर गुंडे बने नजर आते। कभी विलेन अजीत के दोस्त तो कभी गुंडे बने प्राण प्रेमनाथ के राइट हैंड। 1944 में जन्मे भगवान दास मूलचंद ही एक्टर सुधीर के नाम से फेमस हुए थे। वैसे बनना तो हीरो चाहते थे। शशि कपूर साधना की फिल्म में हीरो भी नजर आए, लेकिन शक्ल विलेन जैसी थी तो हीरो में चले ही नहीं। एक दिन एक डायरेक्टर ने विलेन का किरदार दिया, खूब मशहूर हो गए। फिर तो गुंडे बनकर करियर ही सरपट दौड़ने लग गया। दीवार, कालिया, मजबूर, शराबी, दोस्ताना और शान में इनके किरदार कौन भूलेगा। देवानंद की फिल्म हरे कृष्णा हरे राम में विकलांग चोर या फिरोज खान की धर्मात्मा वाला किरदार किससे याद नहीं होगा। सत्ते पर सत्ता में अमिताभ के भाई का रोल भी खूब निभाया, मगर कौन जानता था इनके नसीब में आगे क्या लिखा था। सुधीर उस दौर के करोड़पति एक्टरों के लिस्ट में आया करते। रेस खेलने का खूब शौक था, खूब लगाते खूब कमाते। रेस खेल खेल कर करोड़ों की संपत्ति बना ली, मगर मोहब्बत इनको मार गई। उस जमाने की मशहूर मॉडल शीला रे को दिल दे बैठे, शादी भी कर ली, लेकिन जिससे शादी की उसका दिल तो डायरेक्टर महेश भट्ट पर आ गया। पत्नी शीला ने पति सुधीर को धोखा दे दिया और महेश भट्ट के अफेयर में पड़ गईं। इस धोखे को सुधीर बर्दाश्त नहीं कर सके और अकेलेपन को दूर करने के लिए दिन रात शराब और सिगरेट में डूबे रहने लगे। शराब सिगरेट ने लिवर और फेफड़े खराब कर डाले। 12 मई साल 2014 के दिन बीवी के धोखे ने इनको मौत दे दी। हैरानी होती है एक करोड़पति एक्टर की अर्थी को कंधा देने वाला तक कोई अपना नहीं था। तीसरे अभिनेता का तो क्या ही कहना, पुराने बॉलीवुड में सबसे हंसमुख एक्टरों में नाम शुमार होता vinod mehra। इतना सौम्य कलाकार जिसकी फिल्में भले सुपरहिट न होती, लेकिन फिल्म मेकर्स इतना पसंद किया करते कि काम की कमी न रहती। हमेशा सेट पर टाइम से आने वाला, सबसे तहजीब से पेश आने वाला अभिनेता। अमृतसर के बड़े बिजनेसमैन के घर 13 फरवरी 1945 को जन्मे विनोद को पिता बनाना चाहते थे बिजनेसमैन, मगर उनका अमृतसर छोड़कर बंबई आना कुछ और ही कर गया। बहन शारदा फिल्मों में काम करने लगी तो विनोद खन्ना को भी दीदी को देखकर बॉलीवुड का चस्का लग गया। जरा सा किस्मत साथ दे गई होती तो राजेश खन्ना से पहले vinod mehra स्टार बन जाते। जी हाँ, 1965 में जिस टैलेंट हंट कंपटीशन को जीतकर राजेश ने बॉलीवुड में कदम रखा था, उसमें विनोद भी उनको बराबर की टक्कर दे रहे थे।
कहते हैं कि वो प्रतियोगिता को लगभग जीत ही चुके थे कि आखिरी में राजेश खन्ना विनर घोषित हो गए और विनोद दूसरे नंबर पर आ गए। खैर, एक दिन विनोद गैलार्ड रेस्टोरेंट में खाना खा रहे थे। वहां मशहूर निर्माता रूप के शौरी की नजर क्या पड़ी, फौरन उनको अपनी फिल्म एक थी रीटा दे दी और 1971 में विनोद हीरो बन गए। फिर तो पर्दे के पीछे ऐलान, अमर प्रेम और लाल पत्थर जैसी फिल्में आईं। 1973 में मौसमी चटर्जी के साथ हिट फिल्म अनुराग की तो फिर पीछे मुड़कर नहीं देखा, मगर इतने हंसमुख एक्टर का अंत अपनों की वजह से हो गया। विनोद मां को बहुत चाहते थे। मां ने अपनी पसंद से एक लड़की से शादी करवा दी। शादी से वो इतने तनाव में आ गए कि 30 साल में ही दिल का दौरा पड़ गया, तलाक ले लिया। इसके बाद एक्ट्रेस बिंदिया गोस्वामी से प्यार हो गया। दोनों ने शादी तो कर ली, लेकिन बिंदिया गोस्वामी का अफेयर डायरेक्टर जेपी दत्ता से हो गया और वो विनोद को छोड़कर चली गईं। बिंदिया के धोखे से विनोद पूरी तरह से टूट गए और डिप्रेशन में आ गए। तीसरी बार अभिनेत्री रेखा से शादी कर ली, लेकिन इस बार मां ने ही लड़के का घर तोड़ दिया। जब रेखा और विनोद मां का आशीर्वाद लेने पहुंचे तो उनकी मां ने रेखा को बेइज्जत कर वहां से निकाल दिया। बीवी के धोखे का तनाव, मां की जिद और अकेलापन vinod mehra के लिए जानलेवा साबित हुआ। 30 अक्टूबर 1990 को बस 45 साल की उम्र में ऐसा हार्ट अटैक आया कि vinod mehra की मौत हो गई। चौथा अभिनेता तो बॉलीवुड के सबसे खुददार कलाकारों में एक था, जलाल आगा। वही शोले में महबूबा महबूबा गीत जो गाता दिखता था। मशहूर कॉमेडियन आगा का बेटा। खुददारी ऐसी कि पिता की सिफारिश पर फिल्मों में आना कबूल न था। जी हां, 1967 में जितेंद्र की सुपरहिट फिल्म आई थी फर्ज। क्या आपको पता है इसमें हीरो पहले जलाल थे, लेकिन उनको जैसे ही पता लगा कि पिता की सिफारिश पर उनको हीरो बनाया गया तो फौरन फिल्म को ठुकरा दिया। वैसे पहले पिता आगा उनको फिल्म लाइन से दूर ही रखते थे। वो तो दिलीप कुमार मुगले आजम में अपने बचपन का रोल करवाने चुपके से ले गए थे। पिता आगा को खबर हुई तो फौरन उनको बोर्डिंग स्कूल भेज दिया। खैर, बड़े होकर वापस आए तो FTII Pune से एक्टिंग सीखी और फिल्मों में आ गए। फर्ज ठुकराई तो अपने दम पर दो फिल्में हासिल कर ली। 1967 में आई तकदीर, जिसमें उनकी हीरोइन फरीदा जलाल थी, लेकिन पहचान बनी मझली दीदी और बंबई रात की बाहों में फिल्मों से। जलाल की कई फिल्में यादगार रहीं। सावन झूम के, सात हिंदुस्तानी, बॉम्बे टॉकीज, घर घर की कहानी, दो चोर, यादों की बारात, गरम हवा, कर्ज, गांधी, नौकर बीवी का, बाजी, दो कैदी और पहला नशा। 80 के दशक में पैदा हुए बच्चे उनको पान पराग के मशहूर विज्ञापन में भी खूब देखा करते थे। लेकिन किस्मत का लिखा किसका मिटता है जो जलाल का मिटता।
जवानी के दिनों में एक मशहूर मॉडल वेलेरी परेरा पर दिल आ गया। शादी कर ली, 2 बच्चे हुए, बेटा सलीम और बेटी वनेसा। दोनों इनकी जान हुआ करते। बदकिस्मती से बीवी चुनने में गलती कर बैठे। आए दिन झगड़े होने लगे, जिससे जलाल टेंशन में रहा करते। 8 साल बाद बीवी ने इनको तलाक दे दिया और दूसरी शादी करके जर्मनी चले गई, अपने साथ बच्चों को भी ले गई। जिसके बाद jalal agha काफी परेशान और अकेले हो गए। पत्नी बच्चों को भारत नहीं भेजती थी। जलाल फिल्मों में छोटा मोटा रोल भी इसलिए करते ताकि पैसे इकट्ठा हो जाएं तो वो जर्मनी जाकर बच्चों का चेहरा देख सके। बच्चों से न मिल पाने के गम में जलाल अकेले में रोया करते थे। बच्चों की शक्ल देखने को तरसते रहे और इसी गम में 5 मार्च 1995 को बस 49 साल के jalal agha को दिल का दौरा पड़ गया और उनकी मौत हो गई। अपनों का शिकार हुई पांचवी अभिनेत्री थी जो 60 और 70 के दशक में बहुत फेमस हुआ करती। नाम था विमी, वही हमराज की हीरोइन। पहली ही फिल्म सुपरहिट और रातों रात विनी बन गई थी स्टार। 1943 में जालंधर में पैदा हुई विमी उस दौर के लोगों के दिल में बसा करती। एक्ट्रेस को पहली ही फिल्म सुनील दत्त और राजकुमार जैसे स्टार्स के साथ मिली थी। इसके बाद उनका करियर ऊंचाई पर पहुंच गया। उस जमाने के बड़े बड़े फिल्म मेकर्स उनके पास अपनी फिल्मों के ऑफर लेकर आने लगे, लेकिन उनकी सफलता के बीच आ गया विमी का पति, जिसने रुकावट पैदा करनी शुरू कर दी। विमी कौन सी फिल्म करेगी, कौन सी नहीं करेगी, इसका फैसला खुद करने लगा। फिल्मी दुनिया की समझ थी नहीं, ऐसे में उन फिल्मों को बस पैसे के चक्कर में साइन करवा दिया जिनकी कहानी में ही दम नहीं था। नतीजा हुआ कि फिल्में एक एक कर फ्लॉप होने लग गईं। विमी का करियर डूबने लगा तो पति प्रताड़ित करने लगा, मारपीट आम हो गई। पति की प्रताड़ना और डूबते करियर से दुखी विमी ने शराब को सहारा बना लिया। बाद में पति से तलाक हुआ तो कलकत्ता में टेक्सटाइल का बिजनेस शुरू किया, मगर विमी का बिजनेस भी डूब गया। अब जीवन में कुछ नहीं बचा, न शादीशुदा जिंदगी, न करियर, न बिजनेस, बस बच गई शराब। इसके बाद वो शराब में दिन रात डूबे रहने लगी। नशे की लत ने उनके लिवर को सड़ा दिया और 1977 को बंबई में सिर्फ 34 साल में ही विमी की मौत हो गई। कहते हैं उनको शमशान ले जाने के लिए कोई नहीं था। बड़ी मुश्किल से उनके शव को एक ठेले पर लादकर शमशान ले जाया गया था। दोस्तों, आपको इन पांचों में से कोई कलाकार याद है? अगर हाँ तो हमें जरूर बताइएगा। इनमें से किसी का कोई किरदार या फिल्म आपने देखी होगी तो कमेंट जरूर करिएगा। ऐसी ही और स्टोरीज को जानने के लिए आप मेरे चैनल FILMI STORIES को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। बस बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा।